So guys welcome back to another video of Minecraft. तो गाइस दोबारा से आज हम खेल रहे हैं Madness Smp में। तो गाइस आज की वाली वीडियो में हम ढूँढने वाले हैं एक विलेज, और चल पड़ा मैं विलेज ढूँढने की तलाश में। आशा करता हूँ कि मुझे विलेज मिल जाएगा। और जब तक मैं विलेज ढूंढ रहा हूँ तब तक जिसने भी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। और थोड़ा ढूँढने के बाद मुझे ऐसी ग्रास मिलती है, और ऐसी ग्रास मिलती ही मैं समझ गया कि इधर विलेज है, और मेरे ऊपर विलेज भी होता है। तो चलते हैं विलेज में। और विलेज में आते ही सबसे पहला काम तो मेरा एक ही होता है, विलेज को लूटना, जो कि मैं आते ही लूटना भी शुरू कर देता हूँ। मेरे पास इन्वेंट्री में स्पेस नहीं होता तो मैं अपना सारा सामान इस घर की चेस्ट में स्टोर करवा देता हूँ। और फिर मैं यहाँ पर इस गोलम को मारने की कोशिश करता हूँ, पर ये मेरे पास आता ही नहीं है। तो मैं नीचे जाकर इसको हिट मारने की सोचता हूँ, और यहीं पर मेरे साथ सबसे बुरा सीन हो जाता है। और जैसे ही मैं नीचे उतरता हूँ इस गोलम को हिट मारने के लिए, और मैं जाता हूँ इसको हिट मारता हूँ और इसको हिट लग भी जाती है, और ये मेरे पीछे आ रहा होता है। और उसके बाद मैं यहाँ पर टावर अप करता हूँ ताकि मैं इसको मार सकूँ। और जैसे ही मैंने तीन ब्लॉक बिल्ड किए, इसने मुझे पता नहीं हिट कैसे मार दिया, और मैं यहाँ पर smp में पहली बार गोलम के हाथों मर जाता हूँ। और उस टाइम पे मेरे दिमाग में बस एक ही चीज़ चल रही थी कि मुझे कैसे भी करके मेरा सामान चाहिए। पर दिक्कत की कोई बात नहीं होती है, मैं जाता हूँ विलेज में और अपना सामान वापस ले लेता हूँ, पर मैं वो सब रिकॉर्ड करना भूल जाता हूँ। उसके बाद मैं विलेज की हल्की फुल्की चेस्ट लूटता हूँ और विलेज की थोड़ी हेबल्स चुराता हूँ, और उसके बाद मैं इधर से भी चले जाता हूँ क्योंकि अब मुझे अपने लिए एक बेस बनाना था। और मैं अपना बेस विलेज के ठीक सामने इस पेड़ के नीचे बनाऊंगा। ये आइडिया मेरे दिमाग में ऐसे ही आ गया था और मैंने बेस बनाना शुरू भी कर दिया। और कुछ टाइम बाद ही मेरा छोटा सा बेस बनकर तैयार भी हो गया। और अभी ये बेस मुझे ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है, तो इसमें मुझे कुछ मॉडिफिकेशन करनी चाहिए, जैसे कि इन वॉल्स को सही करना पड़ेगा और ये फ्लोर, और थोड़ी टॉर्चेस लगानी पड़ेंगी। तो इस काम को भी जल्दी से निपटाते हैं। और अब मेरा बेस पहले से थोड़ा बेटर लग रहा है मुझे। और इसके बाद पता नहीं मुझे एकदम से नोपे भाई का एक मैसेज आता है, और मुझे नोपे भाई एक ट्रेड करने के लिए बुलाते हैं। और उस ट्रेड में होता है कि मुझे अपने दो हर्ट्स देने पड़ेंगे और नोपे भाई मुझे एक डायमंड का आर्मर देंगे। और अभी नोपे भाई मेरे एनिमी हैं, और इस smp में भी मेरा कोई भी दोस्त नहीं है। और एकदम से नोपे भाई मुझे ट्रेड के लिए ऑफ़र कर रहे हैं, तो मुझे थोड़ा शक होता है। पर फिर मैं नोपे भाई से पर्सनल वीसी में जाके बातचीत करता हूँ, और नोपे भाई मुझे बताते हैं कि इस ट्रेड में कोई हम ट्रेड नहीं करने वाले हैं, हम इसमें आदि भाई को मारने वाले हैं। पर ये बात आदि भाई को नहीं पता है, और इस चीज़ का ही फ़ायदा हम उठाने वाले हैं। और मेरा ऐसा कोई भी प्लान नहीं था आदि भाई को मारने का, वो तो नोपे भाई ने मेरे सामने एक ट्रेड रखी और हमारा ये प्लान बन गया। उसके बाद नोपे भाई मुझे जल्दी से कोऑर्डिनेट भेजते हैं और मैं चले जाता हूँ। और उधर पहुँचते ही मुझे आदि भाई मिल भी जाते हैं, और हम दोनों अब नोपे भाई का वेट कर रहे होते हैं। और यहाँ पर फाइनली नोपे भाई भी आ जाते हैं, और अब हम ट्रेड करने वाले हैं, ऐसा आदि भाई को लग रहा था। और उसके बाद मैं नोपे भाई से बोलता हूँ कि ट्रेड हमें कहाँ करनी है, और उसके बाद नोपी भाई मुझे कहते हैं कि हम ट्रेड नीचे करेंगे। ऐसा सुनते ही मुझे यहाँ पर हल्का सा डाउट होता है नोपी भाई पर कि क्या पता ये दोनों मिलकर मुझे ही मार दें। तो मैं बोलता हूँ कि सबसे पहले आप लोग जाओगे। और मैं यहाँ नोपी भाई को अंदर धक्का दे देता हूँ, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना था। और फिर मैं आदि भाई को भी नीचे जाने को बोलता हूँ, पर वो मुझे कहते हैं कि नीचे कुछ नहीं है और उसके बाद मैं जंप कर देता हूँ। यहाँ पर नोपी भाई ने पानी डाल दिया था तो मैं आराम से आ जाता हूँ और उसके बाद आदि भाई भी आ जाते हैं। और ये जगह देखते ही मुझे बिल्कुल भी ये ट्रेड के लायक जगह तो लग नहीं रही है और मुझे लगता है कि ये दोनों मुझे मारना चाहते हैं, क्योंकि मैंने smp स्टार्ट होते ही सबसे पहले इन्हें मारा था, इसीलिए क्या पता इन लोगों का प्लान हो मुझे मारने का। और नोपियो भाई मुझे बोलते हैं कि क्या तुम ट्रेड करने के लिए रेडी हो, और जैसा कि हम यहाँ ट्रेड करने नहीं आए, आदि भाई को मारना है, तो रेडी फॉर ट्रेड समझते ही मेरे दिमाग में सबसे पहले यही आता है कि नोपे भाई मुझे कह रहे होंगे कि आदि भाई को मारना है। पर यहाँ जाकर नोपे भाई पलट जाते हैं और यहाँ पर सिर्फ मैं ही आदि भाई को मार रहा होता हूँ, नोपे भाई यहाँ पर कुछ भी नहीं कर रहे होते हैं। और जैसा कि मेरे पास आयरन आर्मर है और उनके पास डायमंड आर्मर है, तो मैं उनका कुछ ज़्यादा बिगाड़ नहीं सकता, तो मैं लावा बकेट से उन्हें मारने की कोशिश करता हूँ, पर आदि भाई और नोपी भाई मुझे रोकते रहते हैं। और यहाँ पर उनके पास एडवांटेज रहता है क्योंकि उनके पास डायमंड का आर्मर है और मेरे पास आयरन का। और यहाँ पर मैं मरने वाला होता हूँ और यहाँ पर नोपी भाई आदि भाई को भी रोक रहे होते हैं और मुझे भी रोक रहे होते हैं और फाइट करने के लिए मना कर रहे होते हैं। पर यहाँ पर मेरे पास हर्ट कम रहते हैं तो मैं लावा बकेट का यूज़ करने की कोशिश करता हूँ। और यहाँ पर आदि भाई मुझे मारने की पूरी कोशिश करते हैं, पर मैं शील्ड लगा देता हूँ और बच जाता हूँ। उसके बाद हम टावर अप करके ऊपर आ जाते हैं, क्योंकि आदि भाई को नीचे मारना थोड़ा हार्ड है, क्योंकि उनके पास डायमंड आर्मर है और मेरे पास आयरन आर्मर है, तो वहाँ पर मेरे मरने के चांसेस ज़्यादा हैं। उसके बाद नोपे भाई भी आदि भाई को मारना शुरू कर देते हैं और हमें किसी भी हालत में आदि भाई को मारना होगा। और यहाँ पर आदि भाई भागते रहते हैं और मैं उनके पीछे लग जाता हूँ और फिर हम यहाँ पर फाइट करना शुरू कर देते हैं। आदि भाई मुझे मारने की कोशिश करते हैं, पर मैं आदि भाई को मार देता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले मैं आदि भाई की शील्ड को डिसेबल करता हूँ और उसके बाद अपनी एक्स का जलवा दिखाता हूँ। और उसके बाद कुछ ही हिट्स में आदि भाई मर जाते हैं। और यहाँ पर फाइनली मैं बन जाता हूँ smp का सबसे रिचेस्ट प्लेयर, क्योंकि मेरे पास बारह हर्ट्स हैं और बारह हर्ट्स smp में किसी के पास भी नहीं है। और मेरे पास अब डायमंड का आर्मर भी आ चुका है और डायमंड के टूल्स भी आ चुके हैं। उसके बाद मैं कवर मी विद डायमंड्स की एडवांसमेंट ले लेता हूँ और पूरा डायमंड का आर्मर पहन लेता हूँ। सो गाइज, यहाँ पर मैं कभी ट्रेड की आशा से आया ही नहीं था। मेरा शुरुआत से यही प्लान था कि मुझे आदि भाई को भी मारना है और नोपी भाई को भी मारना है, जो कि ऐसा होता भी है। मैं आदि भाई को मार भी देता हूँ। और अब बारी थी नोपी भाई की। तो क्या आप रेडी हो नोपी भाई पिटने के लिए? और उसके बाद मैं लगातार नोपी भाई को क्रिटिकली क्रिटिकल हिट्स मारता हूँ और नोपी भाई बचाव का पूरा कोशिश करते हैं, पर मैं उन्हें इतने हिट्स मार देता हूँ कि वो डर के मारे लेफ्ट कर देते हैं। पर कोई बात नहीं, इस बार नोपी भाई बच गए, कितनी बार बचेंगे मुझसे। उसके बाद मेरे को एक आइडिया आता है, जहाँ पर नोपी भाई ने लेफ्ट किया था उधर पर मैं लावा लगा देता हूँ। अब नोपी भाई अगर गेम को ज्वाइन करेंगे तो वो लावा में गिर के मर जाएंगे और यही मेरा मेन प्लान होता है। सो गाइस, यहाँ पर वीडियो को एंड करने का टाइम आ चुका है। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ एक लाइक करके जाना, और मैं मिलता हूँ आपसे ऐसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।